तो आप सभी को नमस्ते, प्रणाम। मैं आपका अपना ठाकुर Prakhar Singh और रात के दस बज चुके हैं और कहानी का जो सिलसिला है बदस्तूर जारी है। कहते हैं कि कोई इंसान हो बदला लेने के लिए इंतज़ार ज़रूर करता है। किसी का मर्डर करना हो तो कई साल तक इंतज़ार करता है, किसी को नीचा दिखाना हो तो हो सकता है दशकों तक इंतज़ार करे, लेकिन कोई इंसान महज एक अपहरण करने के लिए पंद्रह सालों तक प्लान करे, पंद्रह साल बाद उसका प्लान सक्सेसफुल हो और जब अपहरण करे, किडनैप करे तो सामने वाले को बैठा के पंद्रह साल पहले घटी एक घटना सुनाए और बताए कि मैंने तुम्हारा अपहरण क्यों किया। साथ ही जो अपहरण करने वाला था उसने ऐसी नरकीय यातना दी कि शायद भले ही जिसका अपहरण हुआ था वो जिंदा हो, लेकिन आज भी उसकी रूह कांप जाती है और इसका अंदाज़ा आपको आने वाली कहानी से लग भी जाएगा। आज की कहानी अमेरिका की है। अमेरिका में एक जगह लगती है मिनेसोटा और मैं बात कर रहा हूँ साल 1980। दरअसल 1980 से पहले एक लड़की जिसका नाम marry Stauffer था, उसका जन्म होता है। जन्म होता है, धीरे धीरे लड़की बड़ी होती है, जवान होती है, घर वालों को शादी की चिंता सताती है। 1970-80 में लगभग लगभग ये सारी चीज़ें अभी तक फैमिली के कंट्रोल में थी। फैमिली वाले डिसाइड करते थे कि शादी कहाँ करनी है, लिहाजा marry Stauffer की जो शादी की चिंता थी उसके परिवार वालों को सताती है। एक लड़का देखा जाता है जिसका नाम इर्ब होता है। इर्ब marry Stauffer को पसंद करता है, मैरी भी इर्ब को पसंद करती है। दोनों की शादी की डेट मुकर्रर होती है। पूरे रीति रिवाज से जो वहाँ का कल्चर था उस हिसाब से दोनों की शादी होती है। शादी होने के बाद दोनों के बच्चे होते हैं, एक बेटा होता है, एक बेटी होती है। और जो marry Stauffer की ससुराल थी, कायदे से कहें तो जो इर्ब का परिवार था, बेहद कट्टर ईसाईवादी, यानी आए दिन चर्च जाना, उस धर्म के हिसाब से पूजा पाठ करना, प्रार्थना करना, प्रेयर करना इनके डेली रूटीन में शामिल था। और जब भी इन्हें मौका मिलता ये फिलीपींस जाते, चूँकि वहाँ पे एक बेहद फेमस चर्च है, वहाँ पे जाते जाने के बाद घंटों तक चर्च में बैठे रहते, प्रेयर करते। अब फैमिली ऐसी थी, पति ऐसा था, बाकी परिवार के लोग ऐसे थे, तो इस चीज़ का जो प्रभाव था धीरे धीरे मैरी पे भी पड़ा। मैरी भी धीरे धीरे कट्टर ईसाईवादी हो गई। बच्चे भी धीरे धीरे गॉड के प्रति जो उनका एक रुझान था वो भी ज़्यादा ही होने लगा। अब मैरी भी जाती, बच्चे भी जाते, आए दिन प्रार्थना करते। और इसी बीच एक डेट आती है 20 मई साल 1980। परिवार वाले ये डिसाइड करते हैं कि 20 मई को हम लोग फिर से फिलीपींस जाएंगे, चर्च में कोई फंक्शन वगैरह है वहाँ पे रहेंगे, पूरे दिन का टाइम देना है तो सब लोग अच्छे से तैयारी कर लो, तैयारी करके ही जाएंगे। अब ये बात जब मैरी को पता चलती है, उसकी बेटी को पता चलती है, तो मैरी सोचती है कि क्यों ना पार्लर चले जाएं, सैलून जाए, बाल वगैरह कट करवा लें, क्योंकि काफ़ी लोग वहाँ आएंगे, काफ़ी लोग देखेंगे, भीड़ होगी काफ़ी।
अब मैरी चर्च जाती है, लेकिन उससे पहले सैलून जाती है बाल कटवाने के लिए, और जैसे ही सैलून से बाल कटवा के निकलती है तो साथ में उसकी आठ साल की बेटी बैथ होती है। दोनों लोग बात करते हुए अपनी कार की तरफ आ रहे थे, सारी चीज़ें डिसाइड कर रहे थे, आपस में डिस्कस कर रहे थे कि बाल सही कटा या नहीं कटा। लेकिन इसी बीच जो बैथ थी उसके सामने एक आदमी आ जाता है। आदमी आता है, जो बैथ थी वो अपने माँ के पास चली जाती है, चुपचाप से सिमट जाती है, थोड़ा उसे अजीब भी लगता है। मैरी कुछ बोलने को करती है, आगे से हटाने की कोशिश करती है, लेकिन इसी बीच जो आदमी था अपने गन को निकालता है और मैरी की तरफ पॉइंट कर देता है। अब मैरी एक तरह से देखने के बाद सन्न रह जाती है कि एक आदमी है, आने के बाद फ़ौरन अपनी गन निकाल रहा है, अपने गन को पॉइंट कर रहा है। मैरी को लगता है कि शायद कोई ये लूटपाट करने वाला होगा। मैरी फ़ौरन अपनी चीज़ों को देने की कोशिश करती है, लेकिन जो सामने वाला आदमी था वो सारी चीज़ों को लेने से मना करता है और कहता है कि चुपचाप अपनी गाड़ी में बैठ जाओ। अब ये बात बड़ी अजीब लगती है कि अगर ये लूटने आया है तो चीज़ें तो मैं दे रही हूँ, इसमें गाड़ी में बैठाने की क्या आवश्यकता है। बहरहाल मैरी कुछ पूछ नहीं पाती, क्योंकि ये गन कभी मैरी की दिशा में थी तो कभी उसकी आठ साल की उस बच्ची की तरफ। मैरी को ड्राइविंग सीट पे बैठाता है, खुद उसकी बेटी के साथ पीछे बैठता है और कहता है कि गाड़ी चलाओ। अब मैरी गाड़ी चला रही है, पीछे से वो गाइड कर रहा है, रोड बता रहा है कि कहाँ कैसे जाना है। मैरी कुछ पूछने को करती तो वो चुप करा देता, बच्चा रोने को करता तो उसे वो मार देता। यानी पिन ड्रॉप साइलेंट के साथ ये गाड़ी चल रही थी और पीछे से वो गन पॉइंट पे मैरी को गाइड कर रहा था। कुछ किलोमीटर तक गाड़ी जाती है, लेकिन इसी बीच मैरी देखती है कि सामने जो है पुलिस की चेकिंग लगी हुई है। अब मैरी ये चीज़ देखती है तो बेहद खुश हो जाती है कि अब पुलिस है, अब पुलिस के पास गाड़ी जाऊंगी, लेके जाने के बाद रोक दूंगी, पुलिस फ़ौरन ही इस अपराधी को पकड़ लेगी, हमें आज़ाद करा देगी। लेकिन जो मैरी की उम्मीद थी उससे कहीं ज़्यादा जो ये आदमी था वो सोच के बैठा था। फ़ौरन ही अपने गन की जो दिशा है मैरी से हटा के उसके बेटी की तरफ करता है और कहता है, अगर पुलिस को ज़रा भी भनक लगी और पुलिस के सामने तुमने थोड़ी भी एक्टिंग की तो मुझे जो होगा वो होगा, मुझे अपनी जान की बिल्कुल फ़िक्र नहीं है, लेकिन सबसे पहले तुम्हारी बेटी को मारूंगा, उसके बाद तुम्हें गोली मारूंगा, बाद में भले ही मुझे फांसी हो जाए। इसलिए तुम्हारा भला इसी में है कि चुपचाप से गाड़ी चलाती रहो और ऐसी एक्टिंग करो कि जैसे गाड़ी में सब कुछ नॉर्मल है। अब बेटी की तरफ बंदूक मैरी ये देखती है, देखने के बाद घबराती है। अब माँ की ममता उसके डर पे हावी होती है, बेचारी न चाहते हुए भी नॉर्मल एक्टिंग करते हुए अपनी गाड़ी चलाते हुए वहाँ से जाती है और उस चेक पोस्ट को, जो कि पुलिस चेक पोस्ट लगाई हुई थी, उसे बाकायदा क्रॉस करती है और आगे निकल जाती है।
अब फिर से जो आदमी था वो रास्ता बता रहा था, मैरी गाड़ी चला रही थी। कई किलोमीटर तक आगे जाने के बाद एक सुनसान जगह पे, एक पार्क के पास आदमी बोलता है कि अब गाड़ी रोको। मैरी न चाहते हुए भी गाड़ी रोकती है। रोकने के बाद मैरी गाड़ी से उतरती है, उसकी बेटी भी गाड़ी से उतरती है। अब गन इसके हाथ में था, कहता है कि सामने जो गाड़ी है उसकी डिग्गी खोलो। सामने एक दूसरी गाड़ी खड़ी थी, मैरी उसकी डिग्गी खोलती है। अब उसे अगले कमांड का, कायदे से कहें तो अगले आदेश का इंतजार था। अब इस पे वो आदमी कहता है कि काम करो, तुम माँ बेटी इसी डिग्गी में बैठ जाओ। अब मैरी देखती है डिग्गी को, डिग्गी में जगह बेहद कम थी। मैरी सकपकाती और कहती है कि मेरी फूल सी बच्ची है, मैं हूँ, कैसे इस डिग्गी में आएंगे। अब मैरी जैसे ही इतना कहती है, फौरन ही जो ये आदमी था थप्पड़ों से मैरी को मारने लगता है और ज़बरदस्ती मैरी को, उसकी बेटी को डिग्गी में डालता है, मुंह पे टेप लगाता है, गाड़ी बंद करता है। लेकिन इसी बीच पीछे से एक बच्चा आवाज़ देता है। ये बच्चा लगभग छः से सात साल का था, जिसका नाम जेसन था। जेसन कहता है कि अंकल आप ये क्या कर रहे हैं, इन आंटी को आप ऐसे ज़बरदस्ती डिग्गी में क्यों भर रहे हैं। जाहिर सी बात है, छः साल का बच्चा था, उसे ज़्यादा ज्ञान नहीं था कि ये क्या कर रहे हैं, क्या करने की कोशिश कर रहे हैं। अब ये बात जैसे वो बच्चा बोलता है तो जो आदमी था, आदमी चुपचाप से उस बच्चे को फुसलाता है, उसे भी गाड़ी में बैठाता है, गाड़ी चलाने लगता है। बच्चा चुपचाप बैठा है, पीछे दोनों लोग डिग्गी में बंद हैं। थोड़ी दूर तक गाड़ी जाती है, आदमी गाड़ी रोकता है, उस बच्चे को निकालता है, अपने साथ कहीं लेके जाता है और वापस अकेला आता है। फिर अपनी गाड़ी को चलाता है और गाड़ी चलाते हुए उसे जहाँ लेके जाना था अपनी मंजिल पे, वहाँ पे गाड़ी लेके जाता है। इसके बाद डिग्गी खोलता है। डिग्गी खोलने के बाद मैरी को, उसकी आठ साल की बेटी बैत को उतारता है। उतारने के बाद एक घर में लेके जाता है और मुंह से जैसे ही टेप हटाता है, तुरंत मैरी पूछती है वो बच्चा कहाँ है। अब इस बार ये जो आदमी था बहुत ही पोलाइटली जवाब देते हुए कहता है कि उस बच्चे को मैंने रास्ते में एक जगह छोड़ दिया है। बहरहाल उस बच्चे की साइड से मैरी थोड़ा सा रिलैक्स होती है, लेकिन अभी भी सवाल वही था कि ये आदमी कौन है, लेके कहाँ जा रहा था, क्या दुश्मनी है, ऐसा क्यों कर रहा है, इसे क्या चाहिए। कई सारे सवाल थे, जवाब देने वाला बस वही एक आदमी था। मैरी कुछ पूछ रही थी लेकिन आदमी इग्नोर कर रहा था। मैरी को फिर से गन पॉइंट करते हुए कमरे में लेके जाता है। कमरे में दो छोटी छोटी अलमारियां थी, मानो ये अलमारियां बहुत पहले ही तैयार की गई थी। उसमें जंजीरें बंधी हुई थी, ऐसा जैसे हॉलीवुड मूवीज़ में किसी जानवर को बांधने के लिए किसी कैनिबल यानी कि आदमखोर को पकड़ के रखने के लिए, उस पर रिसर्च करने के लिए जैसे दिखाया जाता है, सेम सेटअप वो बनाया हुआ था। उसी सेटअप के साथ वो मैरी को कहता है कि तुम दोनों को इसी अलमारी में अलग-अलग रहना है और यहाँ पे रहने के कुछ नियम हैं और इस नियम को जान लो। अब मैरी उसे ना तो कुछ समझ में आ रहा है, ना वो बच्ची जान पा रही कि उन दोनों के साथ हो क्या रहा है। बस एक गन है, गन पॉइंट है, तो सारी बातें माननी है। अब मैरी सुनती रहती है, वो नियम बताता रहता है और पहला नियम था कि तुमको आज के बाद पूरी ज़िंदगी यहीं रहना है। दूसरा नियम था कि तुमको हफ्ते में बस एक बार नहाने दिया जाएगा और तीसरा नियम था कि तुम दोनों को दिन भर में सिर्फ एक बार खाना मिलेगा। यानी कायदे से कहें तो एक जीता जाता लाश बना के रखना है। अब मैरी रोने लगती है, बच्ची भी ये सारी बातें सुन के रोने लगती है। बहरहाल उस आदमी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। दोनों को अलमारी में ठूंसता है, जंजीरों से बांधता है, खुद कहीं चला जाता है। शाम को वापस आता है, देखता है तो जहाँ जहाँ जंजीरें बंधी थी वहाँ से खून निकल रहा था। जाहिर सी बात है इन दोनों ने बच निकलने की काफ़ी मशक्क़त की थी, लेकिन इस चीज़ से कोई मतलब नहीं था चूँकि जंजीरें काफ़ी मजबूत थी। तो अंत में इनकी ही स्किन कटी थी, चमड़ा कटा हुआ था, उसी से खून बह रहा था। ये चीज़ जैसे ही ये आदमी देखता है फ़ौरन ही मैरी को उस जंजीर से बाहर निकालता है, एक कमरे में लेके जाता है दूसरे वाले और एक चेयर पे बैठाता है। अब जैसे मैं सामने हूँ कैमरे के, ठीक उसी तरह से कैमरा ट्राइपॉड पे लगा हुआ था। कैमरे के सामने उसे बैठाता है, पीछे खड़ा होता है, कैमरे को ऑन करता है और एकदम फिल्मी अंदाज में कुछ कुछ सवाल पूछता है। पहला सवाल पूछता है कि क्या आप मुझे पहचान रही हो? अब मैरी कहती है कि भैया मैंने आपको तो इससे पहले कभी देखा ही नहीं, आप कौन हैं, आप ऐसा क्यों कर रहे हैं, मुझे कुछ नहीं याद। अगर आप अपना परिचय दे दें और कोई गलती हो तो माफ़ कर दीजिए और छोड़ दीजिए, मुझे नहीं तो मेरी बच्ची को छोड़ दीजिए, चूँकि ये घर नहीं जाएगी, इसके पिता परेशान हो जाएंगे, ये यहाँ रह भी नहीं पाएगी। अब ऐसा जब वो बोलती है तो फ़ौरन सामने वाला शख्स कहता है कि ध्यान से याद करो और आज से ठीक पंद्रह साल पीछे जाओ। अब ये बात मैरी सुनती है तो सुनने के बाद उसको और नहीं समझ में आता कि क्या माजरा है, क्या बात है। अब ये बात जैसे ही वो बोलता है मैरी कुछ समझ नहीं पाती, तो अंत में वो आदमी कहता है कि पंद्रह साल पहले तुम मुझे पढ़ाती थी, पंद्रह साल पहले तुम मुझे पढ़ाती थी, मैं तुम्हारा स्टूडेंट था, मैं नाइन्थ में पढ़ता था, मेरा नाम मिंग सेन सी है। अब ये नाम जैसे ही वो महिला सुनती है तो याद करने की कोशिश करती है, लेकिन ये नाम मैरी को याद नहीं आता। इस पे वो आदमी और गुस्सा होता है और कहता है कि काम करो, अपने कपड़े उतारो।
अब कैमरे के सामने एक पराया मर्द कपड़े उतारने की बात कह रहा है। मैरी को ये चीज़ बड़ी अजीब लगती है। मैरी मना करती है, फ़ौरन वो आता है, दो थप्पड़ लगाता है, फिर कहता है कि कपड़े उतारो। फिर मना करती है तो इस बार जाता है और उसकी बेटी को टॉर्चर करने लगता है। अब बात जैसे ही बेटी की आती है, मैरी फ़ौरन अपने कपड़े उतारती है और जैसे ही मैरी कपड़े उतारती है, जो आदमी था मैरी के साथ अप्राकृतिक रूप से रेप करता है। अब अप्राकृतिक रूप का क्या मतलब है आप लोग खुद समझ सकते हैं। रेप करता है, रेप करने के बाद फिर से जालियों में, जंजीरों में उसी तरह से जकड़ देता है, वापस चला जाता है, फिर कुछ घंटे बाद आता है, फिर से रेप करता है, फिर बांध देता है, फिर आता है, वापस आता है, फिर टॉर्चर करता है, कभी जलाता, कभी मारता, कभी बाल को उखाड़ता। अब मैरी ना तो ये समझ पा रही थी कि उसके साथ क्या हो रहा है, ना ही मैरी ये जान पा रही थी कि अगर ये स्टूडेंट था तो इसकी क्या दुश्मनी थी। मैरी को ये भी नहीं पता था कि ये सारी चीज़ें कब तक चलेंगी। एक दिन बीता, दो दिन बीता, तीन दिन बीता, कायदे से पूरा का पूरा हफ्ता बीत गया। हफ्ते में एक बार सिर्फ नहाने को मिला, सात बार सिर्फ खाना मिला पूरे सातों दिन में, और रेप न जाने कितनी बार हुआ। मैरी इन सब चीज़ों की तरह से कहें तो अब आदी होती जा रही थी। वक्त गुजरता गया, दस दिन बीते, मैरी भी धीरे धीरे छटपटा रही थी, निकलने की कोशिश कर रही थी। जब भी भागने की बात करती, जब भी कोई और मना करती, फ़ौरन उसकी बेटी को मारता पीटता। अब आठ साल की बच्ची को कौन ही मारता देखना चाहेगा। लिहाजा मैरी भी उसके आगे घुटने टेक चुकी थी। लेकिन इसी बीच ये आदमी कहता है कि चलो तुमको शॉपिंग पे लेके चलता हूँ। अब मैरी जब ये बात सुनती है तो फ़ौरन उसके अंदर एक उम्मीद जागती है कि अगर ये शॉपिंग पे लेके चला तो वहाँ पे ढेर सारे लोग होंगे, मैं शोर मचाऊंगी या फिर वहाँ से भाग जाऊंगी, जो होगा देखा जाएगा। लेकिन इसके लिए भी ये आदमी पूरी तरह तैयार था। कार में इन दोनों को बैठाता है, लेके जाता है। कार में मैरी को छोड़ देता है। कायदे से कहे तो मैरी की बेटी को पहले छोड़ता है। मैरी से कहता है कि जाओ तुम शॉपिंग करके आओ। अब मैरी जाती है अपने और अपने उस बेटी के लिए कपड़े वगैरह लेके आती है और इतना हिदायत दे के भेजता है कि अगर तुमने ज़रा सी भी चालाकी की तो जो मेरा होगा वो तो मैं देख लूँगा, लेकिन तुम्हारी बेटी को तुरंत मार दूंगा। अब एक माँ अपनी बेटी के लिए पूरे के पूरे पचास दिन से ज़्यादा सेक्रीफाइस कर रही थी। रोज़ न जाने कितनी बार कितने अलग अलग तरीक़ों से उसके साथ रेप हो रहा था, उसे टॉर्चर किया जा रहा था, लेकिन मैरी बर्दाश्त कर रही थी। धीरे धीरे वक्त गुजरा, दस दिन बीता, बीस दिन बीता, पचास दिन बीता और तिरपनवें दिन, चूँकि ये पचास दिन से लगातार बच निकलने की कोशिश कर रही थी, लगातार उस जंजीर पे अपना जोर आजमा रही, तो धीरे धीरे जो जंजीर थी वो भी कमज़ोर हो चुकी थी। तिरपनवें दिन इसकी किस्मत एक बार फिर से खुलती है, एक मौका देती है। जो मिंग सेंसी था कहीं बाहर गया हुआ था और अचानक से इसकी जो जंजीर है झटके मारते मारते टूट जाती है।
जैसे ही जंजीर टूटती है फ़ौरन अपनी बेटी को आज़ाद करती है। फ़ौरन पुलिस थाने फ़ोन करती है, पुलिस आती है, मैरी को और उसकी बेटी को वहाँ से रेस्क्यू करती है। मैरी की हालत, उसकी बेटी की हालत ऐसा हो गया था कि मानो कुछ दिन और चलता तो शायद दोनों मर जाते। फ़ौरन इन्हें मेडिकल ट्रीटमेंट दिया जाता है, इनका इलाज किया जाता है और इससे पूछा जाता है कि तुम्हारी इस हालत का जिम्मेदार कौन है। फ़ौरन उस आदमी का, उस शख्स का नाम बताती है और कहती है कि आप वहीं इंतज़ार कीजिए, वो आएगा। पुलिस चुपचाप मैरी की जगह वहाँ पे जाती है, इस शख्स का इंतज़ार करती है। किस्मत से ये शख्स आ भी जाता है। पुलिस इसे गिरफ्तार करती है, गिरफ्तार करके थाने लेके जाती है, इससे पूछताछ करती है। उसके बाद मामला कोर्ट में जाता है। कोर्ट में जाने के बाद जब इससे पूछा जाता है, जब जज साहब इससे पूछते हैं कि तुमने ऐसा क्यों कहा और इतना टॉर्चर तुमने क्यों किया, पूरी कहानी क्या है, तब कोर्ट में जो मिंग सेन सी था ये अपनी कहानी बताता है। दरअसल जब ये नाइन्थ क्लास में था तो इस समय इसकी उम्र चौदह साल थी और जो मैरी थी इसकी उम्र बीस साल थी, यानी उम्र में ज़्यादा फ़र्क था नहीं। मैरी थोड़ा सा बालिग हो चुकी थी और जो मिंग सेन था थोड़ा थोड़ा जवान हो रहा था। इसकी जो पसंद थी, इसकी यही टीचर मैरी थी। कायदे से कहें तो जो मिंग सेन सी था मैरी को प्यार करने लगा था, पसंद करने लगा था, लेकिन टीचर थी तो कभी कह नहीं पाया। इसी बीच मिंग का एग्ज़ाम होता है। एग्ज़ाम होता है, एग्ज़ाम होने के बाद इसका एग्ज़ाम गड़बड़ होता है। इसी हिसाब से मैरी इसकी कॉपी चेक करती है। चूँकि बच्चे का दिमाग था तो इसे लगता है कि चूँकि मैं मैरी को प्यार करता हूँ तो मैरी मुझे अच्छे नंबर देगी, लेकिन इसकी कॉपी अच्छी लिखी नहीं थी तो मैरी इसे बी ग्रेड दे देती है। बात वहाँ रफा दफा हो जाती है। लेकिन अब जब मिंग सेन कहीं भी एडमिशन लेने जाता तो इसका जो रिजल्ट था उसे देखने के बाद किसी अच्छी यूनिवर्सिटी में ना तो इसे एडमिशन मिला, ना ही कहीं ये हायर स्टडी कर पाया और ना चाहते हुए भी इसे ताइवान की सेना में भर्ती होना पड़ा। अब एक टीचर जिसके रिजल्ट की वजह से इसे दरबदर ठोकरें खानी पड़ी, ये कहीं पढ़ नहीं पाया। इसी वजह से इसे अब मैरी से इस कदर नफरत हो गई कि शायद उन्नीस सौ पैंसठ से ही ये मैरी से बदला लेने का प्लान बनाने लगा। मैरी से बदला लेने का प्लान बनाता है, लेकिन मैरी छोट मैरी बड़ी थी, ये छोटा था, तो कायदे से इसका जोर मैरी पे चल नहीं पाता। तो ये अब इंतज़ार करता है अपने बड़े हो जाने का, लेकिन जब ये बड़ा होता है तो मैरी की शादी हो जाती है। मैरी अपने पति के साथ कहीं और शिफ्ट हो जाती है। अब ये आए दिन मैरी की रेकी करता, मैरी का पीछा करता और लगभग दसों साल तक, कायदे से कहें तो कम से कम आठ साल तक ये आए दिन मैरी की रेकी सिर्फ इसलिए कर रहा था कि कब इसे परफेक्ट मौका मिले और कब ये मैरी को उठा ले।
ये बाकायदा अपना एक घर तैयार करता है, बाकायदा अपने एक टॉर्चर रूम तैयार करता है। शायद कई साल पहले से ही सोच रहा था कि कैसे लाऊंगा तो कैसे टॉर्चर करूंगा, किस चीज़ पे कैसे ब्लैकमेल करूंगा। सारे प्लान जब इसके सेट होते हैं, इसने एक डेट मुकर्रर की। इसे पता था कि मैरी अब सैलून आएगी, इसी डेट पे इसे पता था कि इसकी बेटी आएगी। क्योंकि इतने टाइम से ये रेकी कर रहा था कि शायद मैरी का जो पूरा लाइफ स्टाइल था ये जान चुका था। इसके बाद ये इस पूरी घटना को अंजाम देता है। अब जज साहब जब ये बात सुनते हैं तो एक दूसरा सवाल जो निकल के सामने आया कि जो छः साल का बच्चा था जिसने बीच में पूछा था कि अंकल आप क्या कर रहे हैं, वो कहाँ है, कम से कम एक चश्मदीद गवाह तो मिल जाएगा। अब पुलिस वाले जाते हैं उस जेसन को खोजने, तो पता चलता है कि उसी डेट के बाद जो जेसन है वो लापता है। अब एक और मुसीबत, पुलिस फौरन इसके पास आती है, पूछती है कि बच्चा कहाँ है। तब ये हंसते हुए कहता है कि उस बच्चे को तो मैंने वहीं मार के फेंक दिया था। पुलिस वाले अब जाते हैं, उसकी लाश वगैरह रिकवर करते हैं, परिवार के सुपुर्द कर देते हैं। अब इसके ऊपर ट्रायल चलता है, मुकदमा चलता है और जज साहब इस मामले में बिल्कुल भी देरी नहीं करते और फ़ौरन एक कत्ल और न जाने कितनी बार रेप, टॉर्चर, अपहरण, इन सारे मामलों में इसे 20 साल की सज़ा सुना देते हैं। 20 साल की सज़ा सुनाई जाती है। मैरी अपने घर आ जाती है। धीरे धीरे वक्त गुजरता है और 1980 में ही इसे सज़ा मिल गई थी, तो कायदे से देखा जाए तो 2010 में इस सज़ा से ये बरी हो सकता है। अब 2010 आता है, धीरे धीरे ये न्यूज़ भी फिर से बाहर आती है। चूँकि मामला बड़ा था तो लोग इस पर नज़र रखे हुए थे। तो जब ये न्यूज़ बाहर आती है कि अब ये बरी हो जाएगा, तो ये चीज़ जैसे ही मैरी सुनती है तो अपने ऊपर जो उसका गुजरा था पास्ट, उसे फ़ौरन याद आता है और फ़ौरन कोर्ट भाग के जाती है और कहती है कि जज साहब अगर ये छूट गया तो मेरी सुरक्षा और मेरी बेटी की सुरक्षा की गारंटी कौन लेगा। अब जज साहब भी अजीब कसमों में फंसते हैं। एक आदमी जो सज़ा आपता है उसकी सज़ा पूरी हो चुकी है, लेकिन जो सामने वाला पीड़ित है वो फिर अपने जान का खतरा बता रहा है और आदमी ने एक अजीब ऐसा जुर्म किया है कि शायद ऐसी मिसाल न पहले कभी थी न शायद बाद में कभी हो, तो ऐसे नए मामलों में सज़ा क्या दी जाए। बहरहाल काफ़ी टाइम तक फिर से जिरह बहस मुकदमा चलता है और जज साहब भी इस मैरी की बात से कन्विंस होते हैं और इसकी सज़ा को फिर से बढ़ा देते हैं। बहरहाल मैरी इस पर खुश होती है, मैरी अभी अपने जीवन में खुश है और ये आदमी अभी भी जेल में है। लेकिन जब ये खबर निकल के लोगों के सामने आई, खासकर जो फिल्म सिटी के लोग हैं उन तक पहुंची, तो ये कहानी उतनी फिल्मी थी, इतनी हैरान करने वाली थी कि 2019 में एक इस पर फिल्म भी बनी और ये फिल्म काफ़ी हिट थी और इस फिल्म का नाम था the marry Stauffer story.
इस फिल्म को देखने के बाद न जाने कितने लोग रो पड़े, क्योंकि शायद ऐसा टॉर्चर, ऐसा माँ का प्यार जिसने महज अपनी बेटी की जान को बचाने के लिए तिरपन दिन तक ऐसा नर्क झेला, ऐसी यातना सही। चाहती तो न जाने कितनी बार वो भाग सकती थी, चाहती तो वो पुलिस वालों के आगे अपना मुंह खोल सकती थी, लेकिन महज उस बेटी का प्यार उसे इस कदर बांध के रखा था कि चाह कर भी न वहाँ से जा रही थी, न कुछ कर रही थी, बस एक रेपिस्ट, एक किडनैपर की बात मान रही थी। तो फिलहाल ये थी पूरी कहानी जिसमें एक आदमी ने पंद्रह सालों तक अपहरण और रेप करने का प्लान बनाया। पंद्रह साल तक दिनों रात इसी साजिश में रहा और पंद्रह साल बाद अपने इस प्लान को उसने एग्जीक्यूट किया और शायद अपने तरीके से सफलतापूर्वक किया। लेकिन ऐसे इंसानों का शायद इस दुनिया में कोई काम नहीं है। कायदे से ऐसे मामले जब सामने आते हैं तो मेरे जैसे लोग जो शायद कानून को मानने वाले हैं, कानून को पढ़ने वाले हैं, वो भी यही चाहते हैं कि कानून वगैरह हटा दो, इसको तुरंत गोली मार दो। लेकिन कई चीज़ें ऐसी हैं जो कानून के दायरे में भी अच्छी लगती हैं। तो फिलहाल ये थी पूरी कहानी। उम्मीद है कहानी आपको पसंद आई होगी और अगर पसंद आई हो तो बस वीडियो को लाइक करके अपना प्यार दीजिएगा। और कायदे से ये कहना गलत होगा, एक भाई ने कमेंट करके मुझे सजेशन दिया था कि इतनी दर्दनाक कहानी आप सुनाते हैं, उसके बाद आप ये बोलते हैं कि अगर कहानी पसंद आई हो, तो इस कहानी पसंद का मतलब शायद मैं अपने तरीके की बात करता हूँ कि मेरा तरीका अगर आपको पसंद आया हो, मेरी डिटेलिंग पसंद आई हो, तो उस पर वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को प्यार दे दीजिएगा। और आपने बड़ी अच्छी बात बोली थी। तो फिलहाल ये थी पूरी कहानी। अब आपसे कल फिर मुलाकात होगी किसी दूसरी कहानी के साथ, लेकिन तब तक अच्छे रहिएगा, खुश रहिएगा, अपना ख्याल रखिएगा, अपने देश का ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।